तो वेलकम है दोस्तों, नमस्कार आप सभी का। और आज हम लोग बात करने वाले हैं जो भी लोग economics honours कर रहे हैं BA में और semester 3 में एग्जाम दे रहे हैं, ठीक है, semester 3 major paper 4 का, उसमें अगर आपको पब्लिक फाइनेंस पढ़ना है तो यहाँ पे आपको सभी इंपॉर्टेंट question और उसके आंसर मिलेंगे, ठीक है। तो पब्लिक फाइनेंस की अगर बात किया जाए, जिसको हम लोग हिंदी में राजस्व बोलेंगे, ठीक है, रेवेन्यू या राजस्व, इंग्लिश में रेवेन्यू भी बोलिए या फिर पब्लिक फाइनेंस भी बोलिए, ठीक है। तो ये पढ़ना है आपको अर्थशास्त्र honours, economics honours semester 3 major paper 4 में। जैसे कि आपका बात कर लेते हैं तो RANCHI UNIVERCITY, Nilambar Pitambar university, Marwari college, मतलब झारखंड का अगर आप हैं रांची इन सभी यूनिवर्सिटी से, तब तो आपको काम देगा ही देगा। लेकिन अगर आप झारखंड के बाहर हैं, ठीक है, तब भी आपको काम देगा, मगर आपका सब्जेक्ट यही होना चाहिए, पब्लिक फाइनेंस, ठीक है। तो ये प्रोफेसर गेस नोट से अगर आपने अभी तक नहीं खरीदा है तो खरीद लीजिए, क्योंकि एग्जाम आ गया है सामने, ठीक है। 35 रुपया दाम है। अब देख लेते हैं यहाँ पे आपको किस टाइप के question देखने को मिलेंगे। सबसे पहले देखिए आपका जो एग्जाम है 75 मार्क्स का आएगा, टाइमिंग रहेगा 3 आवर, एक मार्क्स वाले 5 question रहेंगे, 5 मार्क्स वाले 2 question रहेंगे, ठीक है। ये हो जाएगा 15 मार्क्स ग्रुप ए, और ग्रुप बी रहेगा 60 मार्क्स का, जिसमें आपको 15 मार्क्स वाले टोटल 4 question सॉल्व करने होंगे, ठीक है। यहाँ पे बात कर लेते हैं सिलेबस की। तो सिलेबस में आपको क्या-क्या पढ़ना है देख लीजिए एक नज़र में। तो इसमें आपको पढ़ना है nature and scope of public finance, यानी कि जो पब्लिक फाइनेंस होता है इसका स्कोप, क्षेत्र कहाँ तक है और प्रकृति क्या है, ठीक है। नेक्स्ट आपको पढ़ना है यहाँ पे पब्लिक एक्सपेंडिचर के बारे में, क्या-क्या खर्चे होते हैं, ये सारी चीज़ें बतानी है। नेक्स्ट आपको पढ़ना है टैक्सेशन के बारे में, यानी कि कराधान के बारे में, कर, टैक्स ना, अब तो जीएसटी आ गया है तो जीएसटी के बारे में भी आपको पढ़ना होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पे पब्लिक डेप्ट एंड पब्लिक <coughs> सॉरी पब्लिक डेप्ट एंड फाइनेंशियल एडमिनिस्ट्रेशन के बारे में पढ़ना है। और आपका अंतिम है यूनिट 5, इसमें आपको पढ़ना है फाइनेंशियल डिसेंट्रलाइजेशन इन इंडिया, ठीक है। तो ये सारे आपके टॉपिक हैं और इसी को ध्यान में रख के प्रोफेसर गेस आपका इंपॉर्टेंट question बनाया है, ठीक है। अब देख लेते हैं तो जितने भी question हैं मैं आपको यहाँ पे एक रिव्यू दे रहा हूँ। जैसे यहाँ पे सबसे पहले बात कर लेते हैं तो आपका ये 1 मार्क्स वाले question है, ठीक है, economics major paper 4 का 1 मार्क्स वाले। और ये आपको question नंबर मतलब अच्छा खासा है, लगभग 70-80 question आपके 1 मार्क्स वाले हैं, ठीक है। तो चलिए देखते हैं कहाँ तक है। उसके बाद आपका, हाँ, ये आपका पेज नंबर 16 तक यहाँ पे देखिए 1 मार्क्स वाले मिल जाते हैं। देन आपको मिलता है 5 मार्क्स वाले question, जिसको हम लोग शॉर्ट आंसर टाइप बोलेंगे, ये आपके एग्जाम में 2 आएंगे, ठीक है। इसमें पहला question है कि राजस्व क्या है, व्हाट इज पब्लिक फाइनेंस, ठीक है। राजस्व से आप क्या समझते हैं, दोनों question का एक ही आंसर होगा। या फिर पूछ ले कि राजस्व का अर्थ क्या है या राजस्व की परिभाषा लिखें, ठीक है, सबका मतलब एक ही है।
और इसका आंसर कुछ इस टाइप से किया गया है, फाइव मार्क्स का। आपके एग्जाम में जो फाइव मार्क्स वाले question आएंगे, ठीक है, इसका आंसर आपको एक खड़ा पन्ना का दोनों साइड करना है, इस साइड भी और इस साइड भी, समझ गए ना, तभी आपको फाइव में फाइव मार्क्स मिलेगा। और नेक्स्ट है आपका सामाजिक अथवा सार्वजनिक वस्तुओं को परिभाषित करें, ठीक है, डिफाइन द सोशल और पब्लिक गुड्स। देखिए ये सब पढ़िए या ना पढ़िए, लेकिन आपको लॉन्ग आंसर टाइप question पढ़ना है, ठीक है। शॉर्ट आंसर पढ़े या ना पढ़े, वन मार्क्स वाले पढ़े या ना पढ़े, क्योंकि अगर आपको लॉन्ग आंसर टाइप जब पढ़ते हैं आप तो आपका शॉर्ट आंसर टाइप अपने आप बन जाएगा, ठीक है। पंद्रह मार्क्स वाले को पढ़ने पे ध्यान दीजिए। तो चलिए लॉन्ग आंसर टाइप ये आपको पढ़ना है, ठीक है। पहले ही आप वन मार्क्स वाले पढ़े या ना पढ़े, फाइव मार्क्स वाले पढ़े या ना पढ़े, लेकिन लॉन्ग आंसर टाइप सभी question का आंसर आपको पढ़ना है और घर पे रेडी भी करना है आपको खुद से नोट्स। यहाँ से पढ़ के नॉलेज लीजिए। जैसे ये है पूरा पढ़ लिए, अब इसको खुद से question लिखिए कॉपी में और इसका आंसर खुद से लिखने का प्रयास कीजिए, ठीक है। ऐसा कीजिएगा तो आपका एग्जाम बहुत ही अच्छा जाएगा, डेफिनेटली सच बता रहा हूँ, आप लोग more than sixty percent marks achieve कर लीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा पहला question है कि राजस्व से आप क्या समझते हैं, इसकी विभिन्न परिभाषाएं दीजिए। What do you mean by public finance, mention its various definition, ठीक है। और एक दो आपको अर्थशास्त्रियों का नाम बता देना है। नेक्स्ट आपका यहाँ पे यही question को दूसरे टाइप से पूछा गया है कि लोक वित्त की परिभाषा दें। पब्लिक फाइनेंस को लोक वित्त बोलिए चाहे आपको राजस्व बोलिए, ठीक है, लोक वित्त या राजस्व, ठीक है, इसकी परिभाषा दें और विभिन्न सामग्री क्षेत्र प्रकृति की विवेचना करें। हो सकता है पूछ दे कि विशेषताओं को लिखें, ठीक है। तो आंसर लगभग सेम ही होगा। अगर आपका question थोड़ा सा भी मैच करता हुआ मिल जाए तो आप लोग जो भी आपके माइंड में हो उसको उतार दीजिएगा, ठीक है। प्रत्येक question का आंसर करना है, एक भी question एग्जाम में नहीं छोड़ना है। अगला question देखिए, इसमें पूछा गया है व्यक्तिगत वित्त व्यवस्था और सार्वजनिक वित्त व्यवस्था के बीच भेद स्पष्ट कीजिए। Distinguish between private finance and public finance, ठीक है। या फिर सार्वजनिक वित्त तथा निजी वित्त आय पक्ष और व्यय पक्ष को बताना है कि कहाँ से हमें प्राप्त होता है और कहाँ से हमारा जाता है इनकम, ठीक है। आगे देख लेते हैं नेक्स्ट question. तो अगला है हमारा यहाँ पे काफ़ी बड़े बड़े यहाँ पे दिए गए हैं, लेकिन आपके एग्जाम में जो पंद्रह मार्क्स ka question आएगा इसका आंसर आपको तीन खड़ा पन्ना में करना है अगर आपके लिखने की स्पीड बहुत ज़्यादा है, ठीक है। अगर आपके लिखने की स्पीड एवरेज है, मतलब बहुत धीरे धीरे लिखते हैं, तो आप लोग दो खड़ा पन्ना में एक question का आंसर कीजिएगा, जितना भी पंद्रह मार्क्स वाले आते हैं, ठीक है।
तो हमारा यहाँ पे question है, अधिकतम सामाजिक लाभ के सिद्धांत की समीक्षा करें, इसके नियम तथा सीमाएं क्या हैं वो बताइए। ठीक है, examine the principle of maximum social advantage, what are its limitation. इसी question को देखिए तीन फॉर्म में पूछा गया है। दूसरा फॉर्म है राजस्व की आधारशिला अधिकतम सामाजिक लाभ का सिद्धांत है, स्पष्ट करें, या फिर सार्वजनिक राजस्व के आधुनिक दृष्टिकोण की व्याख्या करें। ठीक है, तो ये कुछ इस टाइप के question आएंगे आपके एग्जाम में। <clears throat> आगे देखते हैं नेक्स्ट question. और हाँ, आप कॉपी पेन के साथ आप पेंसिल भी ले जाइएगा और स्केल भी, क्योंकि जहाँ पे आपको ग्राफ बनाना की ज़रूरत है, जैसे यहाँ पे देखिए सीमांत त्याग इकाइयों को शो कर रहा है ए बी और कॉलम बना के, तो आपको कॉलम और ग्राफ का यूज कीजिएगा, डेफिनेटली उससे आपको मार्क्स ज़्यादा मिलेंगे। ठीक है, अरे भाई कितना छोटा हो गया, चलिए इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। ठीक है, तो हालांकि इसका PDF मैं दे दूंगा आपको, लेकिन आपको फिर भी गेस पेपर खरीद लेना है अगर आपके पास अवेलेबल है तो। ठीक है, और बाकी अगर कहीं पे आप दूर रहते हैं नहीं मिल पाता है तब तो आपको मिल ही जाएगा, PDF मैं दे ही दूंगा, लेकिन आपको ख़रीदना है। ठीक है, अगर आप एलिजिबल हैं ख़रीदने के लिए, क्योंकि ऑफलाइन पढ़ना ज़्यादा बेटर रहता है ऑनलाइन से। जब आपके पास ऑफलाइन बुक नहीं हो तब आप इसका प्रयोग करेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है आपका सार्वजनिक व्यय से आप क्या समझते हैं, सार्वजनिक व्यय के विभिन्न सिद्धांतों को विवेचना कीजिए। ठीक है, इंग्लिश में है कि what do you understand by public expenditure, discuss the various principle of public expenditure. ठीक है, सार्वजनिक व्यय को परिभाषित करते हुए उसके सिद्धांतों को समझाइए। Define public expenditure and explain its principle. ठीक है दोस्तों, तो सार्वजनिक व्यय जो मतलब पब्लिक के लिए खर्चा हो गया, जैसे रोड हो गया, रोड बन रहा है तो वो सार्वजनिक व्यय ही है एक प्रकार से। ठीक है, इसको आपको प्रैक्टिकली समझना है और मतलब थियोरेटिकली समझना है और प्रैक्टिकली भी समझना है। ठीक है, अपना घर का कोई एग्जाम्पल हो तो उसको भी दे दीजिएगा जो आपके सोसाइटी में हो रहा हो। ठीक है, नेक्स्ट है आपका यहाँ पे, और हाँ कोई नया प्रोजेक्ट जैसे बन रहा है भारत का, ठीक है, उसको भी दे सकते हैं। सपोज that कहीं पे अगर पुल बन रहा है तो उसको दे सकते हैं। ठीक है, अगला है हमारा यहाँ पे भारत सरकार के आय की मुख्य मुद्दों, ठीक है, अब भारत सरकार के आय की मुख्य मदों, सॉरी मदों की व्याख्या करें तथा उनके सापेक्षिक महत्व को बताइए। ठीक है, भारत सरकार के आय की मुख्य मद कहाँ कहाँ से आय इनको प्राप्त होते हैं। ठीक है, discuss the main source of revenue of government of India and assess their relative importance. तो कहाँ कहाँ से आय प्राप्त होता है, जैसे हम लोग किसी देश को भेज दें कुछ सामान, चाहे कोई खनिज बेच दिए, मिनरल्स बेच दिए, ठीक है, जैसे हम लोग के झारखंड में बहुत सारा मिनरल्स है, बेच देते हैं उसको फॉरेन में। ठीक है, जैसे कोई कोयला हम लोग बेच दें, एंथ्रासाइट कोयला अमेरिका को भेज दिए, तो उससे आय प्राप्त हुआ, सभी बताने हैं। नेक्स्ट है आपको भारत सरकार के आय के प्रमुख साधन कौन कौन से हैं, उनमें से किन्हीं दो पर आलोचनात्मक टिप्पणी कीजिए।
देखिए, अब जब आपको आलोचना पूछे तो आपको बताना है कि इनकी बुराइयाँ क्या हैं, ठीक है। जैसे हम यूरेनियम बेच रहे हैं झारखंड से, ठीक है, जादूगोड़ा का खान से निकालनी है, पूर्वी सिंहभूम जो जमशेदपुर में स्थित है जादूगोड़ा खान, वहाँ से निकालनी है और बेच रहे हैं। तो हमें Jharkhand government, sorry government of India को तो फ़ायदा हो रहा है, लेकिन वहाँ के जो लोग हैं रेडिएशन से मर रहे हैं, ये दुष्प्रभाव है, ये दिखाई नहीं देगा गवर्नमेंट, क्योंकि गवर्नमेंट अंधा है, वो अपने फ़ायदे के लिए देखती है, चाहे इंसान मरे चाहे बचे। लेकिन मैं इसके खिलाफ एक्शन उठाऊंगा, जल्दी ही उठाऊंगा, ठीक है। कहीं भी पब्लिक प्लेस पे जाऊंगा ना, इस बात को उठाऊंगा यार, क्योंकि वहाँ के लोग बहुत तकलीफ में जी रहे हैं। अगला है सार्वजनिक व्यय में वृद्धि के कारणों को बताइए। अब देखिए, बताना है कि किन कारणों से पब्लिक सेक्टर में जो है ज़्यादा खर्चा हो जाता है गवर्नमेंट का, ठीक है। जैसे ज़्यादा खर्चा कब होता है मालूम है? जब सही रूप से काम नहीं होता है। जैसे पुल बना, पुल वहाँ पे आपको सही रूप से सही मात्रा में सीमेंट वगैरह का प्रयोग नहीं किया, पुल धंस गया, तो अब क्या होगा, दोबारा पुल बनेगा, रिपेयरिंग होगा, ठीक है, टाइम से पहले टूट जाएगा। तो ये आपका एक तरह से आ, मतलब जो दलाल लोग होता है, बिचौलिया कमीशन खाता है, वो लोग सही रूप से काम नहीं करता है, फिर आपका टूटता है, फिर दोबारा लगता है। तो इसको आपको बताना है थोड़ा सा प्रैक्टिकली थियोरेटिकली पढ़ के। नेक्स्ट है आपका कर की परिभाषा दीजिए, ठीक है, बताना है कि टैक्स क्या है तथा इसकी मुख्य विशेषताओं को बताइए और कराधान के मुख्य उद्देश्य क्या है, ठीक है। Define tax and point out its main characteristics, what are the objective of taxation, ठीक है, बताना है कि टैक्स क्या है, टैक्स को कैसे कलेक्ट किया जाता है, ठीक है, टैक्स लेना क्यों जरूरी है, ये सारी चीज़ें बतानी है। और टैक्स का हम लोग क्या करते हैं, ठीक है, तो टैक्स का यूज गवर्नमेंट कंट्री और अपना जो भी है हमारा देश उसको बढ़ोतरी तरक्की करने के लिए करता है। बहुत सारा फैक्टर में खर्चा होता है, ठीक है, जीडीपी तैयार होता है, फिर एजुकेशन में जाता है, हेल्थ सेक्टर में जाता है, सैनिक क्षेत्र में जाता है, बहुत सारे चीज़ों में खर्चा हो जाता है। नेक्स्ट है आपका करों का वर्गीकरण करना है कि कितने प्रकार के टैक्स होते हैं, ठीक है। जैसे आपने पढ़ा होगा पहले डायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स, अब तो सब मिला के एक चीज़ बना दिया गया है GST, goods and service tax, जो कि 1 जुलाई 2017 से भारत में लागू है, ठीक है। अगला है हमारा मूल्यवर्धित कर क्या है, इसके विभिन्न रूपों को बताना है, ठीक है। इस तरह से आपको यहाँ पे एक question देखने को मिल जाता है। देन आपको यहाँ पे पूरा का पूरा नेक्स्ट question है जीएसटी क्यों आवश्यक है, जीएसटी के लाभ बताइए, जीएसटी की हानि क्या है, ये सारी चीज़ें बताना है कि भारत में जीएसटी कैसे लागू हुआ, मोस्ट इंपॉर्टेंट question में से एक है, ठीक है। आगे दिखा देता हूँ मैं। नेक्स्ट है आपका यहाँ पे सार्वजनिक ऋण से आप क्या समझते हैं, सार्वजनिक ऋण क्या है, उद्देश्य, ये सारी चीज़ें, ठीक है। आगे देख लेते हैं। तो देन है आपका यहाँ पे सार्वजनिक ऋण का वर्गीकरण, आंतरिक एवं बाह्य ऋणों से आप क्या समझते हैं, ठीक है।
और फिर देख लेते हैं, तो अगला है आपका यहाँ पे किसी अर्थव्यवस्था पर सार्वजनिक ऋण के कौन-कौन से आर्थिक प्रभाव होते हैं, ठीक है, बुरा प्रभाव और अच्छा प्रभाव दोनों बताना है। बजट के बारे में जानना है, बजट क्या है, कैसे तैयार किया जाता है बजट और कैसे पेश किया जाता है, ठीक है, भारत में प्रथम बजट कब बना था, ये सारी चीज़ें जाननी है। बजट के भाग के बारे में बताना है कि बजट के कितने भाग होते हैं, ठीक है, और बजट बनाने में कौन-कौन सी कमियां हैं इसको भी बताना है। और अंतिम question है आपका यहाँ पे कि वित्तीय सॉरी संघीय वित्त से आप क्या समझते हैं। संघीय वित्त मतलब जो सेंट्रल गवर्नमेंट हमें वसूल करता है, इसके प्रमुख सिद्धांत की विवेचना कीजिए, ठीक है। और फिर आपका संघीय वित्त के सिद्धांतों का वर्णन कीजिए और वित्तीय समायोजन की समस्याओं पर प्रकाश डालिए, ठीक है। तो ये सारे हैं आपके question और इसका मैं दे रहा हूँ, आप लोग पढ़ लीजिएगा। साथ में अगर आपका कोई दोस्त हो तो उन्हें भी बता दीजिएगा। और हाँ, इसके साथ ही जितने भी आपके पेपर होते हैं पूरा का पूरा ग्रेजुएशन में, सब हमारे चैनल पे अपलोडेड हैं, ठीक है। Previous year question paper, syllabus, important question और इन सभी से को पढ़ के आप एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाइए और गवर्नमेंट जॉब के चक्कर में मत पड़िएगा, नहीं तो बर्बाद हो जाइएगा। Okay bye, take care. Video का डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा, वहीं पे मिल जाएगा सारा कुछ, ठीक है।